नमस्कार दोस्तों, आप सभी का Study For UPSC PCS में स्वागत है। आज तारीख है 27 दिसंबर 2023 ईस्वी। 27 तारीख आ गया गुरु दिसंबर महीने का, और बस चार दिन बचे हुए इस महीने में। उसके बाद हम लोग 2024 से प्रवेश कर जाएंगे, उसमें भी ऐसे ही अच्छे तरीके से पढ़ेंगे, है ना। लेकिन देखिए, आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन का वीडियो शुरू करने से पहले एक छोटा सा कोट्स आपको पढ़वा देता हूँ। दिन की शुरुआत थोड़े अच्छे तरीके से कीजिए। क्या है, रूमी का नाम तो जानते ही होंगे आप लोग, रूमी का नाम तो सुना होगा भाई, एनसीईआरटी पढ़ा होगा तो उसमें भी तो रूमी का कोटेशन दिया हुआ रहता है, बहुत ही अच्छे तरीके से दिया रहा है, है ना। तो देखिए, रूमी ने क्या कहा था कि beautiful days do not come to you, अच्छे दिन कभी नहीं आते हैं, आपको अच्छे दिन की तरफ में जाना पड़ता है। You must walk towards them. समझ रहे हो ना मैं जो कह रहा हूँ कि मेहनत करना पड़ता है तब जाके अच्छे दिन आते हैं। कोई अगर सपना दिखा रहा है कि अच्छे दिन आएंगे तो वो कभी आता नहीं है, हमें उसकी तरफ में जाना पड़ता है। तो ये रूमी का थोड़ा सा कोट पढ़ लिया है, अच्छा लगा होगा आपको, बहुत ही बेहतरीन कोट लगा था कल मुझे, इसीलिए मैंने आपको पढ़ाया है आज। और चलिए हेडलाइन देखते हैं क्या है। हेडलाइन बहुत ही इंटरेस्टिंग है, लेकिन भारत के लिए थोड़ा सा बुरा भी है। क्यों है? क्योंकि देखिए हमारी छवि खराब होती है। देखिए क्या हुआ, पूरा इंसिडेंट मैं आपको समझाता हूँ, फिर मैं आपको ग्वाटेमाला नहीं, निकारागुआ, निकारागुआ, निकारागुआ क्यों ये फेमस हो रहा है, इस जगह का मैप भी दिखाऊंगा और समझाऊंगा पूरा डिटेल में। आ, मैं एक चीज़ आपको बताता हूँ। देखिए हुआ क्या है पूरा। भारत से बहुत सारे लोग अमेरिका, कनाडा, यूरोप भाग भाग कर जाना चाह रहे हैं। क्यों जाना चाह रहे हैं? अच्छे जीवन की तलाश में, अच्छे कमाई के लिए, अपॉर्चुनिटी के लिए। सही सुना रहे आप, नहीं तो कोई क्यों जाना चाहेगा, है ना। सभी को अपने देश से प्रेम होता है। अस्सी अस्सी लाख रुपए, सत्तर सत्तर लाख रुपए, यहाँ तक कि अगर दो तीन लोग जाते हैं तो दो से तीन करोड़ रुपए खर्च करके जो आ, इस तरह के लोग होते जो इन सेटिंग को करते हैं उनको पैसे देते हैं और वो इनको अमेरिका और कनाडा पहुंचाने की गारंटी लेता है, है ना। उसी में एक छोटा सा इंसिडेंट हुआ है जिसको मैं समझाऊंगा। दरअसल में भारत से यूएई, कहाँ तो यूएई बहुत सारे लोग गए। यूएई से निकारागुआ के लिए फ़्लाइट थी और ये पूरी पूरी चार्टर प्लेन ही बुक की गई थी। सही सुन रहे हैं आप, पूरी पूरी प्लेन ही बुक की गई थी। रोमानिया के कोई कंपनी था जिसका प्लेन बुक किया गया था, रोमानिया लीजेंड एयरलाइंस करके था, और इसको बुक किया गया था कहाँ जाने के लिए, तो निकारागुआ जाने के लिए। इसमें मैक्सिमम यात्री गुजरात के थे। जब ये फ्रांस में रुका तेल भरवाने के लिए तो फ्रांस के पुलिस को शक हुआ, टिप मिली कि इस जहाज़ के थ्रू मानव तस्करी हो रही है और लोगों को निकारागुआ ले जाया जा रहा है, और निकारागुआ से वो सब के सब कहाँ जाना चाहेंगे, अमेरिका।
लैंड ऑफ अपॉर्चुनिटी, अमेरिका जाने के फिराक में थे सारे के सारे। लेकिन फ्रांस ने क्या किया, जो उसी फ्रांस के जिसके राष्ट्रपति हमारे चीफ गेस्ट बनने वाले हैं 26 जनवरी को, जिनके सामने हम अपनी समृद्धता का प्रदर्शन करने वाले हैं, हथियारों का प्रदर्शन करने वाले हैं, उन्हीं के फ्रांस में आ, प्लेन को रोका गया और वहाँ पर बहुत सख्ती से जांच परख हुई। 25 लोगों ने तो बोला हम मर जाएंगे लेकिन फ्रांस से हम वापस भारत नहीं जाएंगे। उन्होंने फ्रांस से शरण मांगी और 25 लोग फ्रांस में ही हैं अभी भी। बाकी लोगों को फ्रांस ने क्या किया, उसी प्लेन में बिठाया और डायरेक्ट मुंबई भेज दिया और मुंबई ये आ गए। कहाँ जाना चाह रहे थे? अमेरिका। यहाँ से गए यूएई, यूएई से फ्रांस, फ्रांस से फिर वापस बैक टू मुंबई। ये एक घटना हुई है। अब निकारागुआ क्यों जाना चाह रहे थे तो वो थोड़ा सा मैप पर मैं आपको दिखाता हूँ। जरा इस मैप को गौर से देखिएगा क्या है ये। यहाँ पर आपको दिखेगा अमेरिका, अमेरिका के ठीक नीचे मैक्सिको दिखेगा, मैक्सिको के ठीक नीचे ग्वाटेमाला दिखेगा आपको, उसके बाद से होंडुरास दिखेगा, अल सल्वाडोर दिखेगा, निकारागुआ दिखेगा। निकारागुआ ये सारे के सारे जाते हैं लोग, ठीक ना। और निकारागुआ से क्या करते हैं, वहाँ से पद यात्रा शुरू करते हैं। बिल्कुल सही सुन रहे हो आप। और मैक्सिको, ग्वाटेमाला ये सब अपराधी ड्रग तस्करों से भरा हुआ देश है। पहले लोग ब्राज़ील जाते थे, ब्राज़ील से फिर जंगल पा, नदियाँ पार करके कहाँ पर पहुँचते थे, तो अमेरिका पहुँचते थे। अब ब्राज़ील से पूरा सेंट्रल अमेरिका पार करते, सेंट्रल अमेरिका कहा जाता है इसको। क्या कहा जाता है? सेंट्रल अमेरिका के सारे के सारे देश हैं, है ना। और इसी में देखिए आपको दिखेगा यहाँ पर निकारागुआ, यहाँ पर देखिए कैरेबियन सी, यहाँ पर देखिए ये है कोस्टारिका, ये पनामा है जहाँ पर पनामा का कनाल भी है, पनामा कनाल। नीचे फिर कोलंबिया, और कोलंबिया से फिर आपको दक्षिण अमेरिका का पूरा प्रायद्वीप दिखता है। इसी निकारागुआ में ये लोग जाते हैं। निकारागुआ जाना आसान है इसीलिए यहाँ पर जाते हैं। उसके बाद से यहाँ से क्या करते हैं, यहाँ से पदयात्रा करते हुए मैक्सिको पार करते हुए सारे के सारे अमेरिका में घुसने की कोशिश करते हैं। पर ईयर लाखों लोगों को अमेरिका के मैक्सिको के बॉर्डर पर डिटेन किया जाता है। डोनाल्ड ट्रंप ने जो अमेरिका मैक्सिको के बॉर्डर पर बड़ी सी ऊंची सी दीवार बनाई थी, वो ऐसे ही नहीं बनाई थी। हद से ज़्यादा इलीगल इमिग्रेंट्स की समस्या से ग्रसित हो रहा है अमेरिका, यहाँ से भी और नॉर्थ से भी। आपको मैं एक कहानी बताता हूँ। पिछले साल गुजरात की एक फैमिली जिसमें एक हस्बैंड वाइफ और उनके बच्चे शामिल थे, वो भारत से सबको कह के गए कि हम अमेरिका घूमने जा रहे हैं, गए कनाडा, और कनाडा से इलीगल तरीके से कहाँ घुसना चाह रहे थे, अमेरिका में घुसना चाह रहे थे। लेकिन बर्फीली तूफान और सर्द रात में उनकी जान चली गई, सौ परिवार वहाँ पर डेथ हो गया था उनका।
तो आ, कुछ तो होगा ना उस देश में जहाँ पर लोग मर के भी जाने को तैयार हैं। तो ठीक है, जा रहे हैं बहुत सारे लोग। भारत का छवि खराब हुआ है, तो ग्वाटेमाला का ज़रूर ध्यान रखिएगा कहाँ पर है ये। तो ये है आपका यहाँ पर ग्वाटेमाला है और निकारागुआ यहाँ पर है। निकारागुआ को भी ध्यान में रखिएगा, कैरेबियन सी को ध्यान में रखिएगा, उसके आस पड़ोस के देश को ध्यान में रखिएगा, होंडुरास और कोस्टारिका नीचे देश हैं, इसको ज़रूर ध्यान में रखिएगा कहाँ पर है ये, क्योंकि इंपॉर्टेंट हो जाता है आपके। देखिए गल्फ ऑफ मैक्सिको यहाँ पर ऊपर है, उससे इसका कोई लेना देना नहीं है। आपसे सवाल क्या दे सकता है, गल्फ ऑफ मैक्सिको के सामने लिख कर दे सकता है निकारागुआ, मैच है कि नहीं है, इस प्रकार से भी दे सकता है, इसको ध्यान में रखिएगा। ये जमाइका है, जमाइका का नाम तो सुना ही होगा आपने, ओके। और कैरिबियन, कैरिबियाई देश, कैरिबियाई देश हैं ये सारे के सारे, है ना, इसको ज़रा ध्यान रख लीजिएगा। अगले टॉपिक पर हम लोग चलते हैं। अगला न्यूज़ क्या है? अगला न्यूज़ आपके पीटी फैक्ट से संबंधित है। क्या है? तो I N S Imphal, I N S Indian navy ship Imphal, Indian naval ship Imphal, north east के शहर के नाम पर रखा गया इम्फाल का नाम। क्या है एक? तो ये नेवी की शिप है जो अटैक कर सकती है और इस पर बहुत सारे ब्रह्मोस और बराक मिसाइल की सेनी पूरी की पूरी लगाई गई है। क्या नाम है इसका? I N S Imphal नाम है। किसने इसको बनाया है? तो Mazagon shipyards limited, Indian navy का शिपयार्ड लिमिटेड है, शिप बनाने का फैक्ट्री है। मझगांव शिपयार्ड लिमिटेड कहाँ पर है ये? तो ये मुंबई में है। और गार्डन रिच कहाँ पर है? गार्डन रिच कोलकाता में है। ये सब के सब क्या है? और उसके बाद से आपने कोचीन शिपयार्ड लिमिटेड भी सुना होगा, ये क्या है? ये सब के सब इंडियन नेवी का शिप बनाने का कारखाना है। ये चीज़ क्लियर हो गया। तो कल हमारे रक्षा मंत्री जी ने इसको नेवी में शामिल किया। आईएनएस इम्फाल नाम है इसका। मुंबई में देखिए इसको डॉकयार्ड पर लगाया गया है। और राजनाथ सिंह जी ने क्या बोला? जो हमारे मर्चेंट शिप पर अटैक हुआ है उसका बदला लिया जाएगा, है ना। और पहले उसकी जांच हो रही है और ड्रोन अटैक ही था। जांच में पता चला कि वो ड्रोन अटैक ही था। हमने सऊदी अरब से संपर्क किया है, हम ईरान से भी बात बात वार्तालाप में हैं कि किसने ये किया है और उसको दंडित तो ज़रूर ही करना पड़ेगा, क्योंकि हमारी इकॉनमी के लिए खतरा है। मैंने आपको समझाया था कि ये इकॉनमी को किस हद तक नुकसान पहुंचा सकता है, पूरी की पूरी हमारी लाइफलाइन को प्रभावित कर सकता है ये अटैक, छोटे मोटे अटैक, है ना। तो इसको ध्यान रखिएगा आईएनएस इम्फाल को। और अगला न्यूज़ भी देख लीजिए, उसके बाद हम लोग आज के आर्टिकल पर चलेंगे। देखिए क्या है, फिजिकल डिफिसिट में ब्रीच 5.9% ऑफ जीडीपी, राजकोषीय घाटा। राजकोष सुनकर लग रहा है जैसे राजा का खजाना हो, आप ही लोगों का खजाना है। राजकोषीय घाटा, सरकार को जितना राजस्व प्राप्त होता है, यानी कि जितने राजकोष में आय प्राप्त होते हैं गवर्नमेंट को, मैं सब समझाऊंगा, उसमें से राजकोष में जितने व्यय करने पड़ते हैं उसको अगर आप घटा देंगे तो राजकोषीय घाटा निकल कर आ जाता है। इसको भी हम लोग समझेंगे। India's fiscal deficit may breach to 5.9% of GDP देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि 5.9 परसेंट ऑफ जीडीपी तक पहुँच सकता है और हो सकता है कि 6 परसेंट तक भी पहुँच जाए। तो क्या है इसके मायने भाई, राजकोषीय घाटा बढ़ने के कम होने के मायने क्या है, इसको भी समझ लेंगे। ये सब होता रहता है, बड़ी बड़ी इकोनॉमी में, बड़े बड़े देशों में ये सब छोटी छोटी चीज़ें होती रहती है। सच में कह रहा हूँ, कभी राजकोषीय घाटा बहुत ज़्यादा बढ़ जाएगा, कभी कम हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर अलार्मिंग सिचुएशन क्यों है, क्यों हमें इसको लेकर चिंता करना चाहिए? क्योंकि आईएमएफ, इंटरनेशनल मॉनेटरी फंड ने कुछ दिन पहले बोला था कि भारत का जीडीपी और डेप्ट का अनुपात जो है, ऋण का अनुपात जो है, ये बहुत ही ज़्यादा बढ़ता जा रहा है। जीडीपी क्या होता है भाई? तो जीडीपी की संकल्पना अगर आपको नहीं पता है तो वीडियो देखिएगा, इकोनॉमिक्स का प्लेलिस्ट बना हुआ है, उसमें आठ से दस वीडियो हैं, आ, उसको अगर आपने देख लिया तो इकोनॉमिक्स का बेसिक आपका क्लियर कर दूंगा। जीडीपी का मतलब होता है किसी एक देश के घरेलू सीमा क्षेत्र में एक वित्तीय वर्ष में उसके सभी निवासियों के द्वारा उत्पादित वस्तु की अंतिम मूल्य को जीडीपी कहा जाता है। इसमें सारे टर्मिनोलॉजी थे, घरेलू सीमा भी एक टर्मिनोलॉजी है जो आपको एक्सप्लेन किया हुआ है मैंने वीडियो में। उसके बाद अंतिम मूल्य क्या होता है ये भी एक्सप्लेन किया हुआ है मैंने। इन सब चीज़ों को ध्यान रखिएगा। जीडीपी का definition word by word same to same लिखना होता है, क्योंकि उसमें बदलाव करेंगे तो जीडीपी की संकल्पना बदल जाती है। तो फिस्कल डिफिसिट को भी हम लोग आज देखेंगे। चलिए पहले आज का आर्टिकल डिस्कस करते हैं अब। ओके, ये आर्टिकल आया हुआ था आपका द हिंदू में, किससे संबंधित है? तो भारत में रोजगार संकट का समाधान और माइक्रो इकोनॉमिक्स क्या होता है, इससे संबंधित है ये आर्टिकल। डिटेल में देखिएगा, चीज़ें आपको समझ में आ जाएंगी। भारत में रोजगार संकट एक गंभीर और चिरस्थायी समस्या है। चिरस्थायी समस्या का मतलब होता है जो समस्या हमेशा हमेशा के लिए अस्थायी बन गई है, है ना। लाखों युवा और शिक्षित लोगों को प्रभावित करती है जो औपचारिक अर्थव्यवस्था में उपयुक्त रोजगार पाने में असमर्थ हैं। देखिए दरअसल में हो क्या रहा है अपनी इकॉनमी में बताता हूँ। भारत सरकार ने एजुकेशन को बहुत दिनों से रिफॉर्म नहीं किया, नई एजुकेशन पॉलिसी लाई है, लेकिन उसको आ, थोड़ा सा अच्छे से इम्प्लीमेंट होने में समय लगेगा, पाँच दस साल मिनिमम लगते हैं एजुकेशन पॉलिसी जब अपने रंग रूप में आती है। मैं आपको एक चीज़ समझाता हूँ, दरअसल हो क्या रहा है, सिंपल बीए एमए है ना, बी कॉम एम कॉम करके बच्चे बैठे हुए हैं, टेक्निकल और स्किल्ड नहीं है उनके पास। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि मूर्ख होते हैं, लेकिन बाजार के अनुरूप उनके पास स्किल नहीं है। बीए और एमए के लोगों को अगर आप अप्लाई करने जाएंगे कहीं पर तो कोई आपके लिए नौकरी होती ही नहीं है। सरकारी नौकरी के अलावा कोई भी नौकरी होती ही नहीं है जब तक आपके पास स्किल्ड नहीं होगा। स्किल मतलब कोई टेक्निकल डिग्री नहीं होगी या कोई मैनेजमेंट की डिग्री नहीं होगी, बीसीए नहीं होगा, बीबीए नहीं होगा, एमबीए नहीं होगा, एमए नहीं होगा, ए, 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 उसके अलावा बीटेक नहीं होगा, तो तब तक आपकी पूछ जो होती है ना कम होती है। डिग्री के इतर भी बात करें तो आजकल हो क्या गया है नया चैनल कि डिग्री से इतर क्या हो गया कि अगर आपके पास स्किल है, जैसे वीडियो एडिटिंग का स्किल है, आप ग्राफिक्स का जानते हैं, समझ है आपका, आ, सोशल मीडिया को हैंडल करना चाहते हैं, जानते हैं, उसके अलावा क्या होता है सर्च इंजन ऑप्टिमाइजर एसईओ, इसका बहुत ज़्यादा डिमांड है आजकल।
ये सब स्किल अगर आपको आता है ना तो भी आपको नौकरी मिल जाएगी, कोई आपसे नहीं पूछेगा कि आपके पास डिग्री क्या है। लेकिन आज भी बी ए एम ए धड़ल्ले तरीके से होते हैं। मैं ये नहीं कह रहा हूँ कि वो ख़राब है, लेकिन उसके अनुरूप बाजार में डिमांड नहीं बन पा रहा है। केवल सरकारी जॉब ही एकमात्र सहारा रह जाता है उनके लिए, ठीक है। तो इसलिए भी बेरोजगारी का जो स्तर है वो आपको बहुत ही बड़े स्तर पर दिखेगा, है ना। क्या है इसमें कि एक स्वतंत्र think tank centre for monitoring Indian economy के अनुसार भारत की बेरोजगारी दर वर्ष 2021 और 2022 की अधिकांश अवधि में सात परसेंट अधिक बनी रही, जबकि दिसंबर 2022 में यह सात पॉइंट नौ परसेंट तक पहुंच गई। बेरोजगारी की यह दर वैश्विक औसत और अधिक अधिकांश उभरती अर्थव्यवस्था में विद्यमान दर से उच्च है। जो वर्ल्ड का औसत है ना और उभरती हुई अर्थव्यवस्थाओं का जो औसत है बेरोजगारी का, उसमें भारत टॉप पर है। सबसे ज़्यादा बेरोजगार भारत में है पूरी दुनिया में, है ना। अब देखिए भारत में किस प्रकार के रोजगार प्रचलित हैं। भारत जैसी अर्थव्यवस्था में दो प्रकार के रोजगार प्रचलित हैं। इनमें पहला है वेतन रोजगार, जो नियोक्ताओं द्वारा मुनाफे की तलाश से मांग किए जाते श्रम का परिणाम होते हैं। इसके आगे निम्नलिखित रूप में वर्गीकृत किया जा सकता है। नियमित वेतन रोजगार, ये औपचारिक संरचित पद हैं जहां कर्मियों को नियमित रूप से निश्चित वेतन या पारिश्रमिक प्राप्त होता है। जो वेतन वाले रोजगार होते हैं उनकी बात हो रही है। इसमें सरकारी संगठन, जिसमें आप लोग जाना चाहते हो group A B C D सब में, निजी कंपनियां, बहुराष्ट्रीय निगम द्वारा प्रदत्त नौकरियां शामिल हैं, वो पहला रोजगार है भारत में। आकस्मिक या दिहाड़ी श्रम, भारत में बहुत से श्रमिक विशेष रूप से निर्माण, कृषि व असंगठित श्रम बाजार में दैनिक मजदूरी या दिहाड़ी श्रम से संलग्न है, पर डे के वेज पर, ठीक है। इन नौकरियों में प्रायः रोजगार सुरक्षा का अभाव होता है और ये परिवर्तनशील आय की भी जोखिम रखती हैं। मान लीजिए कभी कंस्ट्रक्शन बंद हो गया किसी भी कारण से, तो सारे के सारे एक साथ बेरोजगार। ये है भारत में दूसरा रोजगार का क्षेत्र। पहला कौन सा है कि भाई नियमित नौकरी लग गई किसी भी प्राइवेट में, सरकारी में, कहीं पर भी, जिसमें मासिक वेतन आपको मिलेगा और वो संस्थागत है। मान लीजिए कोई बड़ा सा कंपनी ही है जिसमें आपकी नौकरी लग गई है ना। और दूसरा क्या होता है, दूसरे तरीका का है जिसमें डेली वेज पर आपको काम करना पड़ता है। रोजगार का दूसरा प्रकार स्वरोजगार है। और एक प्रकार कौन सा है भारत में? स्वरोजगार है, जहां श्रम आपूर्ति और श्रम मांग स्वदेश होते हैं। यहाँ कर्मी स्वयं को रोजगार प्रदान करता है। इसे आगे निम्नलिखित रूप में विभाजित किया जा सकता है। उद्यमिता, भारत में कई लोग उद्यमिता या उद्यमशील गतिविधियों से संलग्न हैं, जहां वे छोटे व्यवसाय या उद्यम का संचालन कर रहे हैं। इसमें छोटी दुकानें, स्थानीय सेवाएं, विनिर्माण इकाई शामिल होती हैं, जिसमें कोई अपना कोई बिजनेस छोटा मोटा कर रहा है, एक दुकान खोल रहा है, कुछ भी कर रहा है छोटा सा अपना, वो किसी के अंदर काम नहीं कर रहा है। इस तरह का भी भारत में एक रोजगार का चलन बढ़ा है, है ना। किसान, भारत में कृषि स्वरोजगार का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। कई व्यक्ति स्वतंत्र रूप से परिवार द्वारा संचालित उद्यम के अंग के रूप में अपने खेतों के मालिक और उनका संचालन करते हैं। फ्रीलांसिंग और अनौपचारिक कार्य, गिग इकोनॉमी क्या होता है? फ्रीलांसिंग, फ्रीलांसिंग बोलते हैं इसको, फ्रीलांसिंग बोल दिया मैंने, फ्रीलांसिंग या गिग इकोनॉमी। गिग इकोनॉमी आपको मैंने समझाया था, स्विगी, जोमेटो ये सब किस में आ गया, तो गिग इकोनॉमी में आ गया। फ्लिपकार्ट, इनके जो आपके घर पे डिलीवर करने आते हैं, ये सब के सब गिग इकोनॉमी के भाग होते हैं।
क्या है ये? फ्रीलांसिंग अनौपचारिक कार्य व्यवस्था बेहद आम हो गई है। इसे फ्रीलांसर और सलाहकार या अंशकालिक भूमिकाओं में कार्यरत व्यक्ति शामिल होते हैं। ये कुछ भारत में रोजगार के क्षेत्र हैं। पहला कौन सा था? नियमित वेतन वाला रोजगार। दूसरा था डेली वेज वर्कर। तीसरा था आपका कि स्व रोजगार कर रहा है। अगला कौन सा है? तो फ्रीलांसर है। आ, सरकार आ, जो बड़ी बड़ी कंपनियां होती हैं उनके फ्रीलांसिंग में काम करते हैं। गिग इकोनॉमी का चौथा प्रकार हो गया। ये सब कुछ समझ में आ गया भारत में कितने रोजगार के प्रकार हैं। भारत में बेरोजगारी के पीछे प्रमुख कारण क्या है? कारण सभी को पता है, आपको पता है, नहीं तो बैठकर सोचिए, पढ़ने की जरूरत नहीं होती हर चीज़। सोचिए बैठकर कि कौन कौन से कारण हो सकते हैं बेरोजगारी के। गतिहीन रोजगार वृद्धि दर, पिछले चार दशकों में कृषि क्षेत्र में वेतनभोगी कर्मियों को रोजगार वृद्धि दर कमोबेश गतिहीन ही रही है। यह औपचारिक रोजगार अवसरों में उल्लेखनीय विस्तार की कमी को दर्शाता है। प्रच्छन्न बेरोजगारी, छिपी हुई बेरोजगारी, जहां पर एक एम्प्लॉय का काम है वहां पर चार एम्प्लॉय लगे हुए हैं। भारतीय अर्थव्यवस्था में खुली बेरोजगारी, ओपन अनएम्प्लॉयमेंट और अनौपचारिक रोजगार, स्वरोजगार या आकस्मिक वेतन वाले कर्मियों के सहित उच्च स्तर पर मौजूद हैं और बहुत ही उच्च स्तर है इसका बना हुआ। इसमें से दूसरी स्थिति को प्रच्छन्न बेरोजगारी कहा जाता है, क्योंकि यहाँ खुले बेरोजगारी जैसा दिखता है, औपचारिक क्षेत्र में उपयुक्त रोजगार अवसरों की कमी को दर्शाता है। अब एक चीज़ होता है कि भाई बेरोजगारी कहते किसको है? बेरोजगार उसको कहा जाता है जो जॉब की तलाश में हो और उसको जॉब नहीं मिल रहा हो। अगर आप जॉब की तलाश में नहीं हैं और आप घर पर बैठे हुए हैं तो आप बेरोजगार में नहीं आएंगे। लेकिन अगर आप जॉब की तलाश कर रहे हैं और आपको उचित वेतन पर जॉब नहीं मिलता है तो वो बेरोजगारी का स्तर कहा जाता है। अगर कोई पीएचडी किया हुआ स्टूडेंट ग्रुप डी के लिए फॉर्म भरता है, ग्रुप सी के लिए फॉर्म भरता है, तो वो भी बेरोजगारी ही कहा जाता है। क्यों? क्योंकि उसका जो आ, पढ़ाई लिखाई का स्तर है, उसकी जो डिग्री है, उसकी जो क्षमता है, उसके अनुसार उसको काम नहीं मिल पा रहा है। ये भी बेरोजगारी में ही आता है। इसको ज़रा ध्यान रखिएगा। श्रम मांग निर्धारित, मतलब कि लेबर डिमांड डिटर्मिनेंट्स, औपचारिक गैर कृषि क्षेत्रों में श्रम की मांग दो प्रमुख प्रकारों पर निर्भर करती है। सर्वप्रथम यह उस उत्पादन के मात्रा से प्रभावित होता है जिसे कंपनियां बेच सकने में सक्षम हैं। यदि उत्पादन की मांग कम है तो कंपनियों द्वारा अतिरिक्त कर्मियों की नियुक्ति करने की संभावना कम होती है। अगर ज़्यादा डिमांड बढ़ रहा है, जैसे दिवाली के समय पर डिमांड बढ़ जाती है तो बहुत सारे लोगों को रोज़गार मिल जाता है, और जैसे ही दिवाली का मौसम ख़त्म होता है, त्योहारों का मौसम ख़त्म होता है, बहुत सारे लोगों की छटनी शुरू हो जाती है। प्राइवेट कंपनियों में ये चीज़ देखी जाती है। तो ये क्या कहलाता है? अगला कौन सा है? दूसरा, प्रौद्योगिकी का स्तर एक भूमिका निभाता है, क्योंकि श्रम बचत प्रौद्योगिकी को शुरुआती कंपनियों को कम कर्मियों के साथ समान मात्रा में उत्पादन करने की अनुमति देता है कि भाई टेक्नोलॉजी का बहुत ज़्यादा यूज कर लिया, ऑटोमेशन को बढ़ावा दे दिया, इसलिए कर्मियों को हटा दिया गया। अब इससे क्या होता है? इससे भी कहीं ना कहीं बेरोजगारी की स्थिति बनती है। अगला इन्होंने बताया हुआ है कि आउटपुट वृद्धि पर नीतिगत फोकस। हमारा जो पॉलिसी मेकिंग का प्रोसेस है ना, उसमें हम केवल और केवल जीडीपी और आउटपुट पर फोकस करते हैं।
हम उसमें इसका फोकस ही नहीं करते हैं कि इसका परिणाम क्या होगा। हम ऑटोमेशन को बढ़ावा तो दे रहे हैं, लेकिन उसका परिणाम क्या होगा। कृषि में हम मशीनीकरण को बढ़ावा तो दे रहे हैं, उसका परिणाम क्या होगा, ये हम ध्यान में नहीं रखते हैं। इसके कारण भी क्या होता है, बेरोजगारी बनता ही जाता है। सरकार पॉलिसी में बेरोजगार को प्रमुखता नहीं रखती है, किसको रखती है, आउटपुट को, कि फायदा कितना हो रहा है। इसके कारण से क्या होता है, रोजगार की स्थिति कम हो जाती है। इसको कहा जाता है विशुद्ध कैपिटलिज्म, बाजारवाद की इसको विशुद्ध परिकल्पना मानी जा सकती है, जिसमें हम क्या देखते हैं, केवल और केवल आउटपुट को ध्यान केंद्रित करते हैं। भारत में आर्थिक नीतियां पारंपरिक रूप से आउटपुट वृद्धि, जीडीपी या मूल्य वर्धिता के संदर्भ में तैयार की गई है, जो आवश्यक नहीं है कि रोजगार सृजन की चुनौती का समाधान करता हो। सरकार की कोई भी पॉलिसी जो होती है वो इस उद्देश्य को लेकर नहीं बनाई जाती है फैक्ट्रियों के लिए, कंपनियों के लिए, कि भाई वो रोजगार के भी क्या करे, समाधान करे। अभी देखिए Bihar में बहुत सारे पचास हज़ार करोड़ का बोला है उन्होंने कि, अ, निवेश आएगा। क्या सरकार को आपने ये बोलते हुए देखेगा, देखा है कि उसके लिए रोजगार के लिए भी हम कुछ मानक तैयार कर रहे हैं? नहीं देखा होगा। केवल और केवल ज़मीन की बात करेंगे, पैसे वित्त की बात करेंगे, रोजगार लोगों को मुहैया हो इसकी बात नहीं करेंगे। वो हो सकता है कि ये सारी कंपनी ऑटोमेशन लेकर आए, जहाँ पर दस हज़ार लोगों को रोजगार मिलना चाहिए था वहाँ पर सौ लोगों को रोजगार मिलेगा, है ना। इससे कंपनियों के बेनिफिट तो बढ़ जाते हैं, इसी को तो कहा जाता है ना, बेनिफिट पर फोकस कर रहे हैं, लेकिन क्या होता है, रोजगार सब तक नहीं पहुंच पाता। इसका क्या परिणाम होता है अंततः, असमानता, इनइक्वालिटी बढ़ जाती है देश में। इनइक्वालिटी कैसे बढ़ती है कि अमीर जो हैं वो और भी अमीर होने लग जाते हैं, क्योंकि उनका अब लागत कम हो गया है मशीनों का आने से, और जिनको पैसा मिलना चाहिए तो उनको नहीं मिलकर किसी के जेब में जमा होता रहता है। ये मॉडल मैं किसी को आलोचनात्मक दृष्टि से नहीं दिखा रहा हूँ, मैं आपको समझाने की कोशिश कर रहा हूँ कि ये होता है पॉलिसी मेकिंग की खामी, है ना। अब आगे क्या है इसमें देखिए क्या लिखा हुआ है कि, अ, रोजगार वृद्धि दर की प्रगतिशीलता का अभाव, lack of responsiveness of employment growth rate. Bharat उन्नीस सौ अस्सी और उन्नीस सौ नब्बे के दशक की तुलना में दो हज़ार के दशक में सकल घरेलू उत्पाद की वृद्धि दर और मूल्यवर्धित विकास दर में उल्लेखनीय वृद्धि हुई। ये क्या कह रहे हैं कि उन्नीस सौ अस्सी और उन्नीस सौ नब्बे के कंपेयर में दो हज़ार ईस्वी तक जीडीपी तो हमारी खूब बढ़ गई, इसके बावजूद औपचारिक और गैर कृषि क्षेत्र के रोजगार वृद्धि दर अनुत्तरदायी बनी रही, लेकिन कृषि और जो बाकी क्षेत्र थे उनके रोजगार के मामले में कुछ भी परिवर्तन नहीं हुआ। ओके, इसी को क्या कहा जाता है, जॉबलेस ग्रोथ। हमारी जीडीपी दुनिया की फास्टेस्ट ग्रोइंग जीडीपी है, लेकिन उस जीडीपी का क्या करें जिसमें रोजगार ही नहीं मिलता हो, इसको क्या कहा जाता है, जॉबलेस ग्रोथ कहा जाता है इसको। ओके, भारत के मामले में रोजगार विहीन वृद्धि क्या है? किसी अर्थव्यवस्था के विकास के लिए आमतौर पर देखा जाता है वह अधिक उत्पादक भी हो सकती है, अर्थात कुल आउटपुट की अधिक मात्रा का उत्पादन करने की प्रक्रिया में कंपनी प्रति कर्मी अधिक आउटपुट के उत्पादन सक्षम हो जाती है, मतलब कि खर्चा कम करना पड़ता, सीधी सी बात। इस स्थिति के कारण जिसे अर्थशास्त्रिक अकारिक मितव्ययता या economic of scale, economies of scale कहा जाता है अर्थशास्त्रियों द्वारा। अब इसका एक एग्जाम्पल समझाता हूं। इन्फोसिस, इन्फोसिस, नारायण मूर्ति जी, नाम सुना होगा। 2014-15 के आसपास, 13-14 के आसपास भी जब ये कंपनियां हायर करने जाती थी कॉलेज कैंपस में, इनका पैकेज वही होता था तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार पर मंथ, चालीस हज़ार पर मंथ। आज भी जाती हैं तो तीस हज़ार, पैंतीस हज़ार, चालीस हज़ार पर मंथ पर ही तनख्वाह देती हैं ये। लेकिन नारायण मूर्ति जी क्या बोलते हैं कि युवाओं को एक सप्ताह में सत्तर घंटे काम करना चाहिए। बोला था नारायण मूर्ति, क्यों? राष्ट्र के विकास के लिए। तो राष्ट्र के विकास में इन्फोसिस क्यों नहीं योगदान दे रही, लोगों को आय क्यों नहीं बांट रही अपनी? बांटनी चाहिए थी। सत्तर घंटे काम कराना चाहते हो तीस हज़ार तनख्वाह पर, बताओ चालीस हज़ार तनख्वाह पर होते हैं भाई देश में काम। बड़े बड़े जो आपको कोचिंग दिखती है ना, वहाँ पर अच्छे खासे पढ़े लिखे युवा जो बहुत दिनों तक पढ़ाई करके गए हैं, उनको सैलरी मिलती है बारह हज़ार, सत्रह हज़ार, पंद्रह हज़ार। सही सुन रहे हैं आप, बड़ी बड़ी कोचिंग की मैं बात कर रहा हूँ, है ना, फैकल्टी छोड़कर। तो ये क्यों होता है? क्योंकि मुनाफे पर ज़्यादा केंद्रित होता है। नारायण मूर्ति जी सत्तर घंटे बात तो करते हैं काम करने की, लेकिन तनख्वाह बढ़ाने की बात नहीं करते हैं। राष्ट्र के विकास के योगदान में तनख्वाह भी तो बढ़ाया जाना चाहिए कि काम का आवर ही बढ़ाना चाहिए, है ना। तो इसी को कहा, क्या कहा जाता है कि भाई एम्प्लॉय कम करके आप वर्किंग आवर बढ़ाकर या ऑटोमेशन को बढ़ाकर आप कमाना चाहते हो, है ना। अब देखिए क्या लिखा हुआ है, अधिक आउटपुट उत्पादन के साथ फार्मों को श्रम बचत प्रौद्योगिकी अपनाना आसान लगने लगा है, लेकिन श्रम बचत प्रौद्योगिकी को किस हद तक पेश किया जाता है यह श्रम के सौदेबाजी शक्ति पर निर्भर करता है। श्रम को बचाने वाले टेक्नोलॉजी का हम भरपूर मात्रा में उपयोग करते हैं और उसी से अपना सारा काम निकलवाना चाहते हैं। आउटपुट वृद्धि और श्रम उत्पादकता वृद्धि के बीच संबंध के सुदृढ़ता के आधार पर प्रकार के रोजगार विहीन विकास अर्थव्यवस्थाएं विकसित होती हैं। जीडीपी वृद्धि के प्रति दुर्बल रोजगार प्रगतिशीलता है कि जीडीपी तो बढ़ रही है लेकिन रोजगार नहीं मिल रहा है। और इस सब का समाधान कहाँ पर निहित है भाई? समाधान है यहाँ रोजगार संकट का समाधान आर्थिक तीव्र आर्थिक विकास में, अधिक तीव्र आर्थिक विकास में निहित है। साथ ही साथ पॉलिसी मेकिंग में भी निहित है कि सरकार ऐसी पॉलिसी बनाए कि किस हद तक ऑटोमेशन होना चाहिए, किस हद तक लोगों को रोजगार मिलना चाहिए। कोई भी फैक्ट्री कंपनी स्थापित होती केवल आउटपुट पर नहीं बल्कि रोजगार केंद्रित भी होनी चाहिए। अब अगला है इसी में किस क्या है, तो माइक्रो इकोनॉमिक नीति ढांचे हैं। माइक्रो इकोनॉमिक्स पॉलिसी फ्रेमवर्क पर भी बातचीत की गई थी इसी आर्टिकल में। रोजगार विहीन मैंने अर्थव्यवस्था समझा दी आपको कि किस प्रकार से काम करता है, क्या कारण होते हैं उसमें निहित, सरकार को यहाँ पर बदलाव करनी चाहिए, सब कुछ समझ में आ गया होगा आपको। अब है कि माइक्रो इकोनॉमिक नीतिगत ढांचे क्या होते हैं, इस पर भी चर्चा की गई थी उस आर्टिकल में। कीन्स का सिद्धांत है, माइक्रो इकोनॉमिक्स में कीन्स क्रांति का केंद्रीय योगदान रोजगार पर बाध्यकारी बाधा के रूप में समग्र मांग की भूमिका को उजागर करता है। कीन्स का नाम कहाँ पर आया था, तो देखिए दरअसल second world war, first world war के बाद पूरी दुनिया जो है कैपिटलिज्म के कारण, पूरी दुनिया सोशलिज्म के कारण, सोशलिस्ट इकोनॉमी रूस तो बच गया, लेकिन पहले वर्ल्ड वॉर के बाद कैपिटलिस्ट इकोनॉमी जितनी भी थी वो धराशायी होने लग गई थी, जिसमें जर्मनी, यूरोप के बहुत सारी इकोनॉमी जो है वो आर्थिक मंदी का सामना कर रही थी। दुनिया उससे बड़ा आर्थिक संकट आज तक नहीं आया है। उसी दौरान कीन्स का सिद्धांत आया था। कीन्स ने क्या सिद्धांत दिया था दुनिया में कि बाजार व्यवस्था सही है, बाजार व्यवस्था तो सही है, लेकिन इसमें सरकार का भी हस्तक्षेप होना चाहिए, यानी कि लगभग लगभग में मिश्रित इकोनॉमी। और इस कॉन्सेप्ट की बात की थी किसने, तो कीन्स ने। कीन्स का नाम पूछा जाता है पीटी में गुरु कि किसने दिया था second world first world war के बाद आर्थिक मंदी से निकलने का सिद्धांत, तो कीन्स को माना जाता है बहुत ही बड़ा। इसने क्या बोला था कि केंद्रीय योगदान रोजगार पर बाध्यकारी बाधा के रूप में समग्र मांग की भूमिका उजागर करता है कि भाई सरकार जो है कुछ बाध्यकारी भूमिकाएं ला दे तभी जाकर सुधार हो सकता है। राजकोषीय नीति से आउटपुट को प्रोत्साहित कर श्रम मांग को बढ़ाने की अपेक्षा की गई थी कि हम इस प्रकार का आपका राजकोषीय नीति होना चाहिए ना, जिससे क्या हो कि रोजगार की मांग जो है वो बढ़े, है ना। जिन विकासशील देशों को अपने स्वतंत्रता के दौरान दोहरी अर्थव्यवस्था संरचना विरासत में प्राप्त हुई, उन्हें आउटपुट पर अतिरिक्त बाधाओं का सामना करना पड़ा है। उसके बाद से क्या है, महालनोबिस की भी रणनीति है। महालनोबिस अपने ही देश के इकोनॉमिस्ट हुए हैं, बहुत ही बड़े। इन्होंने आउटपुट और रोजगार पर बाध्यकारी बाधा के रूप में पूंजीगत वस्तु की उपलब्धता की पहचान की और भारी औद्योगिकरण की नीति को आगे बढ़ाया। जो देश में बड़े बड़े पीएसयू आप देखते हो, महालनोबिस मॉडल कौन से में था, तो सेकेंड पंचवर्षीय योजना, दूसरी जो पंचवर्षीय योजना थी वो महालनोबिस मॉडल पर आधारित था, जिसमें देश में इतने सारे जो पीएसयू देखते हो आप, बड़ी बड़ी फैक्ट्रियाँ, वो इन्हीं के समय में सरकारी फैक्ट्रियाँ स्थापित की गई थी। इन्हीं का मॉडल था कि देश में बड़े स्तर पर जब आप उद्योग धंधों का स्थापित करेंगे ना, तो उसी से रोजगार का संकट क्या होगा, तो कम हो जाएगा, है ना, बेरोजगारी का संकट। संरचनावादी सिद्धांत है। विकासशील देशों के अनुभवों पर आधारित संरचनावादी सिद्धांत ने कृषि बाधा व भुगतान संतुलन की बाधाओं की संभावना पर प्रकाश डाला। इन दोनों बाधाओं के कारण भारत विशेष रूप से उन्नीस सौ सत्तर के दशक में और उन्नीस सौ नब्बे के दशक में प्रमुख नीतिगत बहस को बल मिला था। ये सब कुछ मॉडल हैं जिसके द्वारा क्या किया जा सकता है, तो भारत में बेरोजगारी को कम किया जा सकता है। ये सब अलग अलग सैद्धांतिक मॉडल हैं, प्रिंसिपल हैं ये, जिसमें महालनोबिस मॉडल है, कीन्स का मॉडल है, है ना। तो ये कुछ रोजगार को लेकर डिटेल आर्टिकल समझा दिया है मैंने आपको, जैसे बेरोजगारी क्यों हो रहा है, क्या कारण है और माइक्रो इकोनॉमिक्स का सिद्धांत क्या होता है, ये सब कुछ मैंने आपको क्लियर करके बताया है। अब इसका क्या समाधान हो सकता है वो आप सोचेंगे। चलते हैं हम लोग अगले टॉपिक पर। अगला टॉपिक है भारत कौशल report 2024, India skill report 2024। Very very important, direct PT में स्किल रिपोर्ट से पूछा जा सकता है, मेंस में भी सवाल पूछे जा सकते हैं कि 2024 के स्किल रिपोर्ट की क्या मुख्य भूमिका है, किस प्रकार से क्या दिखाने की कोशिश कर रही है, इसलिए इसको ध्यानपूर्वक याद रखिएगा, इंपॉर्टेंट हो गया है आपके लिए। हाल ही में व्हील बॉक्स व्हील बॉक्स ने अखिल भारतीय तकनीकी शिक्षा परिषद ए आई सी टी ई, जो कॉलेजों को मान्यता देती है, भारतीय उद्योग परिसंघ और भारतीय विश्वविद्यालय संघ सहित विभिन्न एजेंसियों के सहयोग से भारत कौशल रिपोर्ट 2024 प्रकाशित की है। किसने पब्लिश किया है, सबसे पहले उसका नाम जान लीजिए। ये सारे के सारे नाम आपको बता दिए गए हैं, ध्यान में रखिएगा। जिसमें भारत का कौशल प्रदेश एवं कार्यबल पर एआई कृत्रिम बुद्धिमत्ता के प्रभाव पर भी प्रकाश डाला गया है। जो अब इस रिपोर्ट का थीम क्या था, जरा ये देख लीजिए। इसका थीम था कार्य कौशल गतिशीलता के भविष्य पर एआई का प्रभाव, यही था इसका थीम। ओके, इस रिपोर्ट के निष्कर्ष 3.88 लाख उम्मीदवारों के मूल्यांकन परिणाम है, जिन्होंने भारत के एआईसीटी और नहीं, भारत के शैक्षणिक संस्थानों में wheel box national employability test दिया था, उन्हीं के परिणामों पर आधारित है ये, है ना। क्या है ये? तो वी बॉक्स एक कंपनी है जो क्या करती है तो परामर्श सेवाओं में अग्रणी फर्म है। इसके रिपोर्ट में क्या निकल कर आया है उसको ज़रा हम लोग ध्यानपूर्वक देखेंगे। बल्कि इस कंपनी के बारे में जानना जरूरी नहीं है। रिपोर्ट के मुख्य तथ्य को देखिए। द हिंदू में प्रकाशित हुआ था, उसके अलावा इंडियन एक्सप्रेस में भी ये न्यूज़ आया था और इसीलिए मैं आपको ये पढ़ा रहा हूँ, है ना। एआई के नेतृत्व और प्रतिभा सघनता, भारत एआई कौशल पैठ व प्रतिभा सघनता में एक प्रमुख वैश्विक स्थान रखता है, जो एआई पेशेवर का एक मजबूत आधार दर्शा दर्शाता है कि भाई भारत में एआई पेशेवर जो हैं ये अच्छे खासे हो गए हैं। आंकड़े तक पहुंचने की उम्मीद की बढ़ाती बढ़ती मांग को पूरा करने के लिए तैयार है। अगला क्या है? भारत में ML engineer, data scientist, dev ops engineer और डेटा आर्किटेक्ट जैसी प्रमुख भूमिकाओं में मांग आपूर्ति का अंतर 60 से तिहत्तर परसेंट तक है, जहां पर डिमांड ज़्यादा है, सप्लाई कम है इन सब चीज़ों में। रोजगार संबंधी रुझान क्या है? भारत में समग्र युवा रोजगार क्षमता में सुधार हुआ है, ये जो बता रहे हैं, जो इक्यावन दशमलव दो पॉइंट पाँच परसेंट तक पहुंच गया है। हरियाणा, महाराष्ट्र, आंध्र प्रदेश, उत्तर प्रदेश, केरल, तेलंगाना जैसे राज्य अत्यधिक रोजगार योग्य युवाओं की उच्च सांद्रता कंसंट्रेशन को प्रदर्शित करते हैं। इन सभी राज्यों में प्राइवेट सेक्टर्स में बहुत सारे युवाओं को रोजगार मिल रहा है। जैसे देखिए यहाँ पर क्या लिखा हुआ है कि विभिन्न आयु समूह में रोजगार योग्यता के विभिन्नता स्तर प्रदर्शित होते हैं। उदाहरण के लिए 22 से 25 वर्ष आयु सीमा में उत्तर प्रदेश और महाराष्ट्र जैसे राज्य उच्च प्रतिभा सांद्रता के साथ सामने आते हैं। इन राज्यों में 22 से 25 वर्ष के युवाओं में अत्यधिक रोजगार की मांग के साथ साथ उनकी प्रतिभा भी, स्किल भी बढ़ी है। ठीक है, क्यों बढ़ी? उत्तर प्रदेश में आपको नोएडा दिख सकता है इसका एक एग्जाम्पल के तौर पर। तेलंगाना में 18 से 21 आयु वर्ग में रोजगार योग्य प्रतिभाओं की संख्या सबसे अधिक है। 18 से 21 वर्ष के तेलंगाना राज्य में रोजगार योग्य युवाओं की संख्या सबसे ज़्यादा है, जिनको रोजगार मिल सकता है, स्किल्ड है वो। कहाँ पर? तेलंगाना राज्य में। पचासी दशमलव चार परसेंट रोजगार योग्य पाए गए तेलंगाना में। इसके बाद केरल में इस आयु वर्ग में चौहत्तर दशमलव नौ तीन परसेंट लोग हैं। Bihar में ये लोग इतने नहीं हैं। Bihar में ये रेशियो पचास परसेंट से भी बहुत ज़्यादा कम है। रोजगार योग्य युवा जिनको रोजगार मिल सकता है, स्किल है जिनके पास, 18 से 21 वर्ष में तेलंगाना राज्य अपने युवाओं को रोजगार के लायक बना देता है, Bihar नहीं बना पाता है। ठीक है, गुजरात में 26-29 आयु वर्ग में रोजगार योग्य संसाधन की उपलब्धता सबसे अधिक है। इस आयु वर्ग में अठहत्तर दो चार परसेंट रोजगार योग्य पाए गए हैं। रोजगार योग्य प्रतिभा वाले शहर, अब सबसे ज़्यादा प्रतिभा वाले शहर कौन से हैं? तो 18 से 21 आयु वर्ग में रोजगार योग्य प्रतिभा वाले शहर शीर्ष शहरों में पुणे पहले स्थान पर है।
अठारह से इक्कीस वर्ष के रोजगार योग्य प्रतिभा वाले लोगों को रोजगार कहाँ पर मिलता है? तो पुणे वगैरह शहर में मिल सकता है, जहाँ पर अस्सी दशमलव आठ दो परसेंट उम्मीदवार अत्यधिक रोजगार योग्य पाए गए हैं। उसके बाद बेंगलौर और तिरुवनंतपुरम है। पुणे, बेंगलौर और तिरुवनंतपुरम में 18 से 21 साल के रोजगार योग्य युवाओं की संख्या सबसे ज़्यादा है। 18 से 19 साल में भी रोजगार पाने लायक यहाँ के बच्चों में स्किल हो जाता है। कुछ समझ पा रहे हैं आप कि सरकार की नीति और जो रोजगार के उन्मुख जो पॉलिसी मेकिंग होती है वो कितना ज़्यादा मायने रखता है, एजुकेशन सिस्टम कितना ज़्यादा मायने रखता है, यूनिवर्सिटी कॉलेज कितना ज़्यादा मायने रखता है, उस तरह का इन्वायरमेंट कितना ज़्यादा मायने रखता है। क्यों नहीं bihar के 18 से 21 वर्ष के युवा रोजगार योग्य हो पाते हैं? कभी सोचिएगा इस चीज़ को। क्यों पुणे, बेंगलोर और तिरुवनंतपुरम में रहने वाले युवा जो होते हैं वो स्किल्ड हो जाते हैं इसी आयु में जब उनको रोज़गार मिल सकता है। सोचिएगा ज़रा, है ना। पार्टी पॉलिटिक्स और बहुत सारी चीज़ों से ऊपर उठकर शीर्ष शहरों में 22 से 25 आयु वर्ग में रोजगार योग्यता के लिए लखनऊ अठासी दशमलव आठ नौ परसेंट के साथ पहले स्थान पर है। उसके बाद मुंबई, फिर बेंगलोर। अब रोजगार के लिए सबसे ज़्यादा पसंद किया जाने वाला शहर कौन सा है, राज्य कौन सा है? तो केरल पुरुष स्त्री दोनों रोजगार योग्य प्रतिभाओं के लिए कार्य करने के लिए सबसे पसंदीदा राज्य है। केरल में लोग, मैक्सिमम लोग रोजगार करना चाहते हैं, पसंदीदा राज्य में से एक है केरल, है ना। जबकि कोचीन स्त्रियों के लिए कार्य करने के लिए सर्वाधिक पसंदीदा क्षेत्र है। कोचीन शहर जो है ये स्त्रियों के लिए, महिलाओं के लिए काम करने योग्य सबसे पसंदीदा शहर कौन सा है? तो उनके लिए दिल्ली, बम्बई, बेंगलोर, नोएडा ये सब नहीं है, कोचीन शहर है, है ना। शिक्षण में एआई का एकीकरण। बाकी जो इस रिपोर्ट के हिस्से हैं वो आपके लिए काम का नहीं था। मुख्य रूप से मुझे शहरों के बारे में बताना था, रोजगारों के बारे में बताना था। इस परिदृश्य का उपयोग कर सकते हैं मेंस एग्जामिनेशन। ओके, अगले टॉपिक पर चलते हैं। अगला है भारत और रूस से जुड़ा हुआ न्यूज। किससे है? कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट से जुड़ा हुआ है। क्या है कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट? जी, कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट भारत के तमिलनाडु राज्य में। भारत का अगर मैप देखेंगे तो बिल्कुल यहाँ पर दक्षिण में कन्याकुमारी के पास में एक परमाणु संयंत्र है, जो क्या है, कुडनकुलम जो है वो भारत के सबसे दक्षिणतम बिंदु पर स्थित है। रूस के सहयोग से स्थापित न्यूक्लियर पावर प्लांट है। इस न्यूक्लियर पावर प्लांट को स्थापित करने के पीछे की जब कहानियों को आप समझेंगे, पढ़ेंगे, कभी सर्च कीजिएगा कुडनकुलम के पीछे कितने सारे पॉलिटिक्स, दुनिया भर की एजेंसियां, सीआईए, केजीबी, भारत सरकार सब मिलकर इस कहानी के बैकग्राउंड बनाते हैं। क्या था, अमेरिका कभी नहीं चाहता था कि भारत में रूस के सहयोग से यहाँ पर परमाणु प्लांट स्थापित हो, इसलिए यहाँ के लोगों को फंडिंग करके बहुत सारे प्रदर्शन भी करवाए गए कि भाई ये ख़राब चीज़ है, ये प्रोजेक्ट गलत है, पर्यावरण के लिए ख़राब है, वगैरह वगैरह, ढेर सारी चीज़ें।
अब हमारे जो विदेश मंत्री जी हैं, कौन हैं, तो वो हैं एस जयशंकर जी। वो गए रूस। रूस में पैक्ट हुआ है किसको लेकर, कुडनकुलम न्यूक्लियर पावर प्लांट को लेकर। और क्या हुआ, इन्होंने बताया कि हमने बहुत अच्छे अच्छे पैक्ट किए हैं, लेकिन वो पैक्ट बाहर नहीं आएगा, कभी नहीं बताया जाएगा। लेकिन देखिए दरअसल है क्या, 2002 में न्यूक्लियर इस पावर प्लांट को बनाने की शुरुआत की गई थी रूस के सहयोग से। 2016 में first power unit of Kudankulam NPP has been शुरू किया गया था और इसकी कैपेसिटी जो डिजाइन किया गया है वो 1000 मेगावाट की है। समझ सकते हैं, बहुत ही बड़ा न्यूक्लियर पावर प्लांट है। आपको मैंने क्या बताया, इसको स्टार्ट करवाने के पीछे इतनी मशक्क़त करनी पड़ी है क्योंकि बहुत सारे विदेश की एजेंसियां फंडिंग कर रही थी कि ये स्थापित ना हो। सही सुन रहे हैं आप, और स्थापित भी हो तो कभी सही से चल ना पाए, ठीक है। और मैंने आपको पहले ही बताया कि फंडिंग कर कर के बहुत सारे प्रदर्शन यहाँ पर आयोजित किए गए। यहाँ के लोकल लोगों को फंडिंग करके उनको इस तरह से ब्रेन वॉश किया गया कि ये पावर प्लांट अगर स्थापित हुआ तो तुम बर्बाद हो जाओगे। सही सुन रहे हैं आप, बहुत ही बड़ा इसके पीछे था कहानी। अगर आप सर्च करेंगे कभी तो बहुत इंटरेस्टिंग कहानी मिलेगी आपको। लेकिन 2027 तक फुल फ्लेज से इसके चालू होने की संभावना है। 2027 तक, कब तक? 2027 तक। तो ये पैक्ट हुआ है। पैक्ट में ये भी था, कुछ दिन पहले भी एक पैक्ट हुआ था जिसमें था कि स्पेशल स्पेशल ईंधन सप्लाई करेगा रूस और भारत को कुडनकुलम परमाणु संयंत्र के लिए। स्पेशल ईंधन होगा और उससे क्या होगा, उत्पादन अधिक हो पाएगा भारत में। रूस के पास यूरेनियम का भी बहुत बड़ा जखीरा है, इसलिए हम उससे एक्सपेक्ट कर रहे थे कि वो हमें ईंधन भी देगा इसके साथ ही, ठीक है। भारत में और कौन-कौन से हैं मेजर बहुत बड़े-बड़े न्यूक्लियर पावर प्लांट, एक बार हम उसका नाम देख लेंगे क्योंकि ज़रूरी हो जाता है। भारत के न्यूक्लियर पावर प्लांट की स्थिति भी देख लेंगे, उसके बाद आज का वीडियो समाप्त होगा। ओके, कुडनकुलम का जरा लोकेशन देख लीजिए। देखिए तमिलनाडु राज्य में बिल्कुल कोने पर है यहाँ पर कुडनकुलम परमाणु संयंत्र, समुद्र के किनारे में स्थित है ये। ओके, भारत परमाणु ऊर्जा संयंत्र, भारत वर्तमान में 22 परमाणु प्रचालनरत परमाणु ऊर्जा रिएक्टर है जिनकी क्षमता 6780 मेगावाट विद्युत की है और भारत के टोटल एनर्जी प्रोडक्शन में 2.6 से 7 परसेंट कभी बढ़ जाता है ये, 2.8 से 2.9 परसेंट के आसपास। अगर हमारे 100 की क्षमता है हमारे एनर्जी प्रोडक्शन की या डिमांड है या हमारा मांग है, उसे मात्र 2.5 परसेंट योगदान है किसका, न्यूक्लियर पावर प्लांट का, ठीक है। रिन्यूएबल एनर्जी में आता है, ये भी ध्यान में रखिएगा। लेकिन इसके कुछ उत्पाद होते हैं जिस पर गंभीर तरीके से रेडिएशन फैलने का खतरा रहता है। जैसे जो न्यूक्लियर पावर प्लांट से जिस यूरेनियम का उपयोग कर लिया गया है, वो जब यूरेनियम निकलता है तो उसको किस प्रकार से डिस्ट्रॉय करना चाहिए, इसको लेकर भी परमाणु कचरा उत्पन्न होने का दबाव बना रहता है। परमाणु कचरे के लिए हम एक बॉक्स में डालते हैं इसको और ज़मीन के अंदर बिल्कुल गहराई में पृथ्वी के गर्भ में जाकर उसको दफना देते हैं परमाणु कचरा को, क्योंकि रेडिएशन अल्फा बीटा और गामा इसको निष्कासित करते हैं। 1960 के दशक में, 1960-50 के दशक में होमी जहांगीर भाभा का नाम सुना होगा, उनके द्वारा भारत में पहली बार रिएक्टर बनाया गया था। भारत में परमाणु रिएक्टर को बनाया गया था। पहला परमाणु रिएक्टर का नाम आप मुझे बताएंगे, लेकिन पहली बार उसी के समय से आज़ादी के तुरंत बाद ही हमने टेक्नोलॉजी के स्तर पर इन सब चीज़ों की शुरुआत कर दी थी। आज भारत में बहुत सारे जगह पर हैं। जब भी इससे जुड़े हुए सवालों को लिखें तो ध्यान रखिएगा एक चीज़, मैप बनाकर इन जगहों को जरूर रेखांकित करना है आपको। जब भी परमाणु रिएक्टर से जुड़े हुए सवालों को आप लिखते हैं अपने एग्जामिनेशन में, परमाणु एनर्जी से जुड़े हुए सवालों को लिखते हैं, अगर उस सवाल की डिमांड ये है कि भारतीय परमाणु एनर्जी की स्थिति को बताइए, तो मैप बनाकर इन सभी जगहों की स्थिति को आपको दिखाना पड़ेगा। ये इंपॉर्टेंट होता है, नंबर बढ़ते हैं, अंक बढ़ते हैं, जरूरी होता है ये। अब देख लीजिए कौन-कौन से संयंत्र कहाँ कहाँ पर हैं। इससे एनर्जी कैसे बनती है, तो यूरेनियम और प्रकृति के कुछ ऐसे पदार्थ होते हैं जो रेडियो एक्टिव होते हैं। रेडियो एक्टिव का मतलब ये खुद, खुद ही स्वतः रूप से अल्फा, बीटा और गामा किरणों को उत्सर्जित करते हैं। अगर आप यूरेनियम अपने रूम में रख देंगे तो आपका रूम पूरा गर्म कर देगा यूरेनियम, ठीक है। तो अल्फा, बीटा, गामा करने उत्सर्जित करते हैं। इसी हीट का हम लोग उपयोग करते हैं पानी वगैरह को गर्म करने के लिए, बॉयलर के लिए, और उससे हम बिजली का उत्पादन वगैरह करते हैं। सिंपल प्रोसेस बताया, मुझे, मुझे पता है, बहुत ही साधारण भाषा में बताया, लेकिन कॉम्प्लेक्स होता है रिएक्टर को समझना, वो भी किसी दिन समझा दूंगा। ओके, देखिए क्या है यहाँ पर, कौन कौन से हैं। तारापुर परमाणु ऊर्जा स्टेशन, ये भारत का सबसे बड़ा परमाणु ऊर्जा स्टेशनों में से एक है, जो कहाँ पर है, तो महाराष्ट्र में है। राजस्थान परमाणु ऊर्जा केंद्र राजस्थान, ये रावत भाटा कोटा के पास में है, ये छः इकाइयाँ इसकी कार्यरत है। Madras atomic power station Tamil Nadu में दो इकाई है। कैगा जनरेटिंग स्टेशन कर्नाटक में है। कुडनकुलम परमाणु तमिलनाडु में है। नरोड़ा उत्तर प्रदेश में दो इकाई है। नॉर्थ इंडिया का प्रमुख अगर देखेंगे, नॉर्थ इंडियन प्लेन में मैदानी भाग में अगर आप इसके बगल देखेंगे, मैदानी मैदानी भाग में, तो उसका आपको नरोड़ा दिखेगा आपको प्रमुख रूप से, उत्तर प्रदेश में है। काकरापार परमाणु ऊर्जा स्टेशन गुजरात में दो इकाई इसकी भी लगाई गई है। काकरापार का, काकरापार मैंने कुछ दिन पहले आपको समझाया था, मैंने आपको ये भी बताया था कि दो इकाई तो इसके है ही, और ये भी बताया था कि तीसरी और चौथी इकाई भारत अपने सहयोग से ही बना रहा है। तीसरी इकाई ने काम करना शुरू कर दिया है, चौथी इकाई भी जल्द ही काम करना शुरू कर देगी। तो ये मैंने आपको समझाया था। अब आप क्या करेंगे, इसको मैप पर लोकेट करने की कोशिश करेंगे। मैप पर लोकेट करना वेरी वेरी इंपॉर्टेंट होता है, ये आप पर मैं छोड़ रहा हूँ। इसको लोकेट करके एक नोट्स बनाकर ये सामने चिपका कर रख लेंगे। जब भी परमाणु एनर्जी से जुड़े हुए सवाल पूछे जाएंगे, इसको लोकेट करके परमाणु एनर्जी का परसेंटेज लिख देंगे और फिर इसके बारे में जिक्र कर देंगे। ठीक है, चलिए आज का न्यूज़पेपर डिस्कशन यहीं तक रहा। कैसा लगा है ज़रूर बताइएगा। कुछ तो सिखाने की मैंने कोशिश की ही है आपको, कुछ तो सीखे ही होंगे। और अगले वीडियो में जल्दी मिलते हैं। थैंक यू सो मच आप सभी का।